Hello traders, Maya trading academy में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, trading में अगर आपको मज़ा आ रहा है, मैं मान के चलता हूँ कि आप trading के बारे में कुछ बातें जानते हैं और आप सीखना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम वीडियो में, इस वीडियो में सीखने की कोशिश करेंगे कि हमें trading में कितने कैपिटल की रिक्वायरमेंट है और हम एक best professional trader Marcel Link के एक्सपीरियंस से समझने की कोशिश करेंगे कि वर्किंग कैपिटल क्या है और इसमें कितनी कैपिटल की ज़रूरत है। और फ्रेंड्स, वीडियो के लास्ट में मैं आपको लाइव शो करके दिखाऊंगा कि फ्रेंड्स आपको मिनिमम क्वांटिटी में भी ट्रेड करने के लिए कितनी कैपिटल की रिक्वायरमेंट है। अगर आप ऑप्शन में trading करना चाहते हैं तो उसके लिए कितनी कैपिटल चाहिए, और अगर आप कैश मार्केट में काम करना चाहते हैं तो उसके लिए कितनी कैपिटल की रिक्वायरमेंट है। ओके, तो stay tuned with the video, let's start. Friends, Marcel Link लिखते हैं कि बहुत सारे ट्रेडर ऐसा सोचते हैं कि बहुत कम पैसे में trading हो जाएगी। फ्रेंड्स, Marcel link के शब्दों में ऐसा नहीं है। trading capital के लिए आपको अच्छे खासे पैसे की ज़रूरत होती है और वो आपको इकट्ठा करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, फिर ये बताते हैं कि इससे बड़ी फ्रस्ट्रेटिंग कोई चीज़ हो नहीं सकती कि जब अच्छे मूव आए और आपके पास शॉर्ट ऑफ फंड हो। कहने का मतलब है कि फ्रेंड्स, आप ऐसा अनुभव कर चुके होंगे, अगर आप मार्केट में लगातार काम कर रहे हैं तो फ्रेंड्स आप ऐसा अनुभव किए होंगे कि जब भी मार्केट में अच्छी मूव आने वाली होती है तो फ्रेंड्स आपके पास पैसे की कमी पड़ जाती है। ऐसा क्यों होता है फ्रेंड्स? ऐसा इसलिए होता है because you are under capitalised. आपके पास फ्रेंड्स पैसे की कमी है, इस रीज़न से अच्छे मूव हमेशा आपके पैसे ख़त्म होने के बाद आते हैं। या ऐसा होता है कि आपका पैसा मार्केट में इंगेज हो जाता है और उसके बाद मार्केट में बड़ी गिरावट आती है, जब ख़रीदने का समय होता है तब आपका पैसा फंसा हुआ रहता है। ये लिखते हैं कि उन्होंने अच्छी रैलियां तब देखी हैं जब उनके पास पैसे नहीं थे, वो ब्लोन आउट थे, मार्केट से बाहर थे और साइड लाइन पे बैठ कर के मार्केट को वॉच कर रहे हैं, because कि उनका पैसा टोटल मार्केट में ख़त्म हो गया ड्यू टू द लॉस. अब ये बताते हैं कि अब मेरे पास पैसे की कमी नहीं है और मेरे पास लिमिटेड फंड अब नहीं है, मेरे पास अच्छे खासे फंड हैं और मैंने इसे trading के द्वारा ही सुधारा है। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर। इसी टॉपिक का नेक्स्ट पैराग्राफ जो है उसकी तरफ।
और फिर भी ये लिखते हैं फ्रेंड्स, ये बताते हैं कि अब मुझे वरी होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरे पास एनफ फंड है। फिर ये कहते हैं कि इसका मतलब ये नहीं हुआ कि मैं लेस केयरफुल हूँ, मैं अपने लॉसेस के प्रति केयरफुल नहीं हूँ। फ्रेंड्स ये कहते हैं कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करता हूँ अपने लॉसेस को कम करने का और अपने रिस्क को मैनेज करने का, और लेकिन अब मैं इस इसको लेकर के वरी होना छोड़ दिया हूँ कि कैसे फ़ंड इकट्ठा किया जाए, कैसे अपने कैपिटल को रेज किया जाए और कैसे, और ये मेन फोकस इनका है अपने trading के ऊपर। ये फिर आगे बताते हैं, जैसा कि हाईलाइट किया गया है पॉइंट को, ये कहते हैं कि जो भी लोग trading में हैं वो स्केयर्ड मनी से ट्रेड नहीं कर सकते हैं। फ्रेंड्स, स्केयर्ड मनी से ट्रेड करना एक अलग चीज़ है। आप स्केयर्ड मनी से trading करके आप कैपिटल को अपने ग्रो नहीं कर सकते हैं या अपने trading के करियर को अच्छा नहीं बना सकते हैं। और एक और बात आपको हमेशा याद रखनी चाहिए कि कुछ सालों तक आप अपने trading से लिविंग के लिए अर्निंग नहीं कर सकते हैं। ये बातें आपको अपने दिमाग में बैठा लेनी चाहिए कि आप जो भी trading कर रहे हैं उससे आप अपने बी को बिल को पे नहीं कर सकते हैं या अपने अदर लाइफ स्टाइल में यूजेस हैं उसको आप नहीं कर पाएंगे अपने trading से। अगर आप trading शुरू करते हैं with sum of twenty five thousand dollar to fifty thousand dollar, ये एक अच्छी अमाउंट है जिससे कि आपके सक्सेस होने का चांस बढ़ जाता है। लेकिन इतने फंड से भी कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं है, आपको काफ़ी अधिक कैपिटलाइज्ड होना चाहिए। ये Marcel link का अपना ओपिनियन है। और ये बताते हैं कि मैंने बहुत सारे लॉसेस किए और आपको भी लॉस होगा मार्केट में, और लॉस से आपको डिस्करेज नहीं होना है। और क्या करना है फ्रेंड्स, तो use every dollar lost to his benefit. और आप अपने प्रत्येक डॉलर का हिसाब लीजिए। जैसे कि कई मूवी में हमने देखा है कि वो कहते हैं चुन चुन के बदला लूँगा, तो वैसी वाली सीन बननी चाहिए फ्रेंड्स। आप अपने एक एक पैसे का चुन चुन के बदला लीजिए, आप लर्निंग पे फोकस कीजिए, आप सीखने पे फोकस कीजिए और अपने पैसे का हिसाब मार्केट से लेकर निकलिएगा फ्रेंड्स, खो कर नहीं निकलिएगा। ये मेरा अपना ओपिनियन है। तो फ्रेंड्स बढ़ते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ की ओर। ओके फ्रेंड्स, ये नेक्स्ट पैराग्राफ है इंजॉइंग लाइफ। इंजॉइंग लाइफ करके पैराग्राफ है। ये लिखते हैं कि आपको trading capital के अलावा अपने बिल्स को पे करने के लिए और लाइफ को एंजॉय करने के लिए भी आपके पास पैसे होने चाहिए। और ये काफ़ी एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट है कि आपको वेल फाइनेंस्ड होना चाहिए ताकि आप अपने You can take care take your mind off other things when trading. आप जब भी trading कर रहे हो तो इन सारी चीज़ों से, इन सारी फुलिश चीज़ों से आपका दिमाग बिल्कुल हट के रहना चाहिए। जैसे कि रेंट कैसे पे करूँगा, खाने के लिए क्या है, और मूवी के जाने के लिए टिकट के पैसे कहाँ से अरेंज करूँगा। These foolish things should not be included in your trading career. और इसको, इन सब चीज़ों को की सोच जो है आपको अलग रखनी चाहिए, क्योंकि ये आपके trading करियर को प्रभावित करते हैं। और अगर आप इन सारी चीज़ों के बारे में सोचना पड़ता है अगर आपको, तो इससे आपके trading पे बहुत ही ज़्यादा प्रभाव पड़ने वाला है। और एक सबसे वर्स्ट चीज़ है जो आप कर सकते हैं अपने trading के साथ, सबसे बुरी चीज़ क्या है, तो वो है कि आपका सोचना कि आप अपने trading से लिविंग के लिए अर्निंग फ़िलहाल ला पाएंगे, ऐसा आप नहीं सोच सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसके लिए आपको थोड़ी टाइम देनी होगी और इसमें लर्निंग पे आपको जारी रखना होगा लर्निंग को। और ये फ्रेंड्स आगे लिखते हैं कि I know a lot of guys who try trading full time. ये कहते हैं कि बहुत सारे मैंने लड़कों को देखा है, बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है जो trading करना फुल टाइम शुरू करते हैं because और कि उनको एक बैक होम सपोर्ट मिलता है, उनकी आइदर वाइफ कर रही होती है या उनका कोई पेरेंट्स कर रहा होता है या कोई और फैमिली मेम्बर जो उनको कुछ सालों तक सपोर्ट कर रहा होता है, जिसके कारण वो फुल टाइम trading में रहते हैं और उनका दिमाग बिल्कुल अदर चीज़ों से को लेकर के टेंशन में नहीं रहता है और वो अपने trading के करियर में फ्रेंड्स अच्छा करते हैं। तो फ्रेंड्स आपको इन सारी चीज़ों को ध्यान रखना होगा और उसके अनुसार trading करना होगा। और ये फ्रेंड्स आगे लिखते हैं कि आपको trading के को लेकर के और साथ में अपनी लाइफ को भी इंजॉय करने के बारे में सोचना चाहिए। और अगर आप ये सोचते हैं, ये लिखते हैं कि you need to be able to enjoy life if you are trading with money that you plan to use. ये कहते हैं कि अगर आप ऐसा किसी वैकेशन के लिए या कहीं घूमने जाने के लिए प्लान किए कर रहे हैं या अपनी कोई गाड़ी खरीदने के लिए प्लान किए हुए हैं और उस पैसे को लगा करके आप trading कर रहे हैं या आपने मनी को बोरो किया है, लोन पे पैसे लेकर के आप ट्रेड करना चाह रहे हैं, तो फ्रेंड्स ये बिल्कुल भी मत कीजिए, क्योंकि इससे आपके trading करियर सफ़र करने वाली है और आप बेनिफिट नहीं उठा पाएंगे trading का। और ख़ासकर अगर आप लोन पे पैसे लेकर के trading में, मैं, मैं देखता हूँ फ्रेंड्स बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो लोन पे पैसे लेकर के trading में लगाते हैं। ऐसे में आपके ऊपर एक प्रेशर रहेगा लोन के बिल को पे करने का और वो आपके trading को प्रभावित करेगा। आप सोचेंगे कि इस पैसे को कहीं और लगाते हैं क्योंकि इसमें से लगातार लॉस हो रहा है, कभी प्रॉफिट हो रहा है कभी लॉस हो रहा है, ऐसा आप सोच रहे हैं। तो इससे आपका trading करियर सफ़र होगा और आपका जो माइंडसेट है वो चेंज होगा, आप फोकस्ड नहीं रह पाएंगे अपने trading के, के ऊपर। और ये गलती Marcel link भी कर चुके हैं, तो इसलिए सलाह देते हैं कभी भी बोरोड मनी से ट्रेड नहीं करना चाहिए फ्रेंड्स।
नेक्स्ट पैराग्राफ को देखते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट पैराग्राफ में लिखते हैं कि ये चूँकि लोन लेकर के पैसे मार्केट में लगाए थे तो इन्हें डे नाइट और इवन वीकेंड पे भी काम करना पड़ता था, जिससे इनका trading सफ़र होता था और ये अपने trading को उतने टाइम नहीं दे पाते थे जितनी उसकी रिक्वायरमेंट होती थी, तो इससे इनका trading सफ़र किया। अगर फ्रेंड्स आप मार्केट में सक्सेस होना चाहते हैं तो आप लोन लेकर पैसे ना लगाएं मार्केट में, कोशिश करें कि उसको अर्न कर के धीरे धीरे पैसे इकट्ठे करें और तब जा कर के मार्केट में पैसे लगाएं। Okay friend, if you are satisfied with our video then friends thank you for watching. और फ्रेंड्स कृपया करके कंजूसी ना करें लाइक सब्सक्राइब और शेयर करने में। Bye bye, see you soon in the next video. Just आएगा और इसके लिए वेट करने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। मिलते हैं अगले वीडियो में। Okay, thank you.